हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो चलिए आज स्वस्थ होने की और स्वच्छ होने की बात कर लेते हैं। जान लेते हैं कि स्वच्छता हमारे जीवन का कितना अहम अंग है और इसी विषय पर आज का हमारा पाठ है जिसका नाम है स्वच्छता और स्वास्थ्य। तो बच्चों, पाठ को पढ़ने से पहले हम पाठ के विषय में संक्षिप्त जानकारी ले लेते हैं। इस पाठ के माध्यम से यह बताया गया है कि स्वस्थ तन में ही स्वस्थ मन का निवास होता है, अतः हमें स्वास्थ्य के नियमों का पालन करना चाहिए। आइए पाठ में आने वाले कठिन शब्द जानें। वे शब्द हैं अत्यंत, उल्लास, अस्वस्थ, प्रतिकूल, संक्रामक, पौष्टिक, स्फूर्ति और योगाभ्यास। तो चलिए अपने पाठ को आरंभ करते हैं। स्वस्थ रहना, स्वस्थ यानी कि हमारे शरीर का तंदुरुस्त रहना। स्वस्थ रहना हम सबके लिए अत्यंत आवश्यक है, अत्यंत यानी कि बहुत आवश्यक है। अगर हम स्वस्थ नहीं रहेंगे तो हम अपने कोई भी काम नहीं कर पाएंगे। अच्छे स्वास्थ्य की चमक हमारे चेहरे पर झलकती है, अर्थात जो स्वस्थ व्यक्ति होगा उसके चेहरे पर अलग सा ही निखार दिखता है और एक बीमार व्यक्ति चेहरे से ही बीमार दिखता है। स्वस्थ व्यक्ति का मन सदा प्रसन्न रहता है, उसका मन उमंग और उल्लास से भरा रहता है। उमंग यानी खुशी और उत्साह से। अर्थात एक स्वस्थ व्यक्ति हर कार्य को दिल से करता है क्योंकि उसका शरीर और मन स्वस्थ होता है। स्वस्थ व्यक्ति का हृदय दुगने उत्साह के साथ कठिन से कठिन काम करने के लिए आगे बढ़ता रहता है। इसके विपरीत अस्वस्थ व्यक्ति उदास रहता है। ऐसे व्यक्ति का मन बुझा सा रहता है तथा उसका स्वभाव चिड़चिड़ा हो जाता है। अर्थात जो अस्वस्थ व्यक्ति है वो चिड़चिड़ा हो जाता है, बात बात पर उसको गुस्सा आता है, किसी के साथ ढंग से वो बात ही नहीं करता, किसी भी काम में उसका मन ही नहीं लगता। इसलिए कहा जाता है कि स्वस्थ तन में ही स्वस्थ मन और मस्तिष्क का निवास होता है। मस्तिष्क यानी कि दिमाग। अब प्रश्न यह उठता है कि स्वस्थ कैसे रहा जाए। स्वस्थ रहने के लिए निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। स्वच्छ रहने की सर्वप्रथम आवश्यकता है स्वच्छता, अर्थात सफाई। बच्चों, स्वस्थ रहने के लिए हमें साफ सुथरा रहना चाहिए। स्वच्छता तन की, मन की, घर की और बाहर की सभी स्थानों की होनी चाहिए। पहले हम तन और शरीर की स्वच्छता को ही लें। हमारी त्वचा में छोटे-छोटे छिद्र होते हैं, इन छिद्रों से पसीना बाहर निकलता है। दिन भर काम करते समय इन छिद्रों पर धूल मिट्टी जम जाती है। इसे साफ करने के लिए प्रतिदिन स्नान करना आवश्यक है। नियमित, नियमित यानी कि नियम पूर्वक प्रतिदिन।
नियमित स्नान ना करने से ये छिद्र बंद हो जाते हैं और शरीर की गंदगी बाहर नहीं निकल पाती। यही गंदगी अनेक रोगों को जन्म देती है। स्नान करने का अर्थ यह नहीं है, अर्थ यानी कि इसका मतलब। स्नान करने का अर्थ यह नहीं है कि शरीर पर पानी डाल दिया और स्नान हो गया। इसे हम संपूर्ण स्नान नहीं कह सकते। नहाने में अच्छे किस्म के साबुन का उपयोग करना चाहिए। स्नान के बाद खुरदरे तौलिए से शरीर को रगड़ रगड़ कर पहुँचना चाहिए। इससे त्वचा के छिद्रों के मुख पर जमा हुआ मैल साफ हो जाता है, जिससे रोम छिद्र खुल जाते हैं और शरीर पहुँचने के लिए अपना तौलिया ही प्रयोग में लाना चाहिए, अर्थात अलग तौलिए का इस्तेमाल करना चाहिए, किसी और के तौलिए का इस्तेमाल हमें नहीं करना चाहिए। दूसरे का तौलिया कभी प्रयोग में नहीं लाना चाहिए। दूसरे के तौलिए से शरीर पहुँचने से उस व्यक्ति के रोग हमें लग सकते हैं। ये भी एक अस्वस्थ इंसान की पहचान है। अगर उसने किसी और का तौलिया इस्तेमाल किया तो वो गंदगी हमारे शरीर में प्रवेश कर सकती है। शरीर की सफाई के साथ साथ साफ कपड़े पहनना भी आवश्यक है। गंदे कपड़े पहनने से त्वचा की बीमारियां हो जाती हैं। रात्रि को सोते समय सूती और ढीले वस्त्र पहनने चाहिए, क्योंकि उस समय हम शरीर को पूरी तरह छोड़ देते हैं, तो टाइट कपड़े अगर हम पहनेंगे तो हमारे शरीर में रक्त संचार पर इसका असर पड़ सकता है। इसलिए रात को सोते समय सूती और ढीले वस्त्र पहनने चाहिए। घर को साफ सुथरा रखना भी बहुत आवश्यक है। घर की गंदगी स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव डालती है। प्रतिकूल अर्थात इसके विपरीत गलत प्रभाव डालती है। अर्थात अगर घर में गंदगी रहेगी तो उसका असर हमारे स्वास्थ्य पे पड़ेगा और हम रोगी बन सकते हैं। धूल मिट्टी श्वास के रोग बढ़ाती है। श्वास यानी कि हमारे सांस संबंधी रोग। धूल मिट्टी अगर चारों तरफ हो तो उससे हमें सांस संबंधी दिक्कत हो सकती है। घर को हमेशा साफ रखना चाहिए। नित्य, नित्य यानी कि रोज, नित्य झाड़ू लगानी चाहिए। नालियों को साफ रखना चाहिए, उनमें फिनाइल डालनी चाहिए। मक्खी मच्छरों से बचाव रखना चाहिए। गड्ढों में पानी इकट्ठा नहीं होने देना चाहिए। पानी की टंकियों, कूलरों आदि का पानी बदलते रहना चाहिए। गंदा पानी मच्छरों को जन्म देता है। इससे मलेरिया और डेंगू जैसे रोग फैलते हैं। संक्रामक बीमारियों से बचने के लिए समय समय पर टीका लगवा लेना चाहिए। यानी कि हमें हमेशा इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमें संक्रामक बीमारियों से बचना है। संक्रामक यानी कि संपर्क से होने वाली बीमारियां, अर्थात जो कीड़े, मच्छर, इनके संक्रमण में होने से जो बीमारियां होती है उनसे बचने के उपाय हमें कर लेने चाहिए।
स्वस्थ रहने की दूसरी आवश्यक ज़रूरत है स्वच्छ जल। हमें सदा स्वच्छ जल पीना चाहिए। यदि पानी की शुद्धता पर संदेह हो, शुद्धता यानी कि उसकी प्योरिटी, उसकी स्वच्छता पर अगर संदेह हो पानी की स्वच्छता पर, तो उसे पीने से पहले उबाल लेना चाहिए। कुओं के पानी को स्वच्छ बनाने के लिए उनमें समय समय पर लाल दवा यानी कि पोटेशियम परमैंगनेट डालते रहना चाहिए, जिससे वो पानी पीने लायक बना रहे। क्योंकि कुओं का जल जो होता है वो धरती के नीचे का जल होता है, जिसमें छोटे मोटे जीव जंतु होते हैं। तालाब का पानी कभी नहीं पीना चाहिए। अब घरों में पानी साफ करने के लिए एक छोटा सा उपकरण जिसे वाटर प्योरीफाई कहते हैं, उपकरण यानी एक तरह की मशीन, वाटर प्यूरिफाई जो पानी को साफ करती है, उससे गंदगी हटा देती है, जिसे वाटर प्यूरिफाई कहते हैं, प्रयोग में लाए जाने लगा है। आजकल तो वाटर प्यूरिफाई हर घर, हर जगह, हर दुकान, होटल, मकान, सब जगह है। इसका प्रयोग बहुत उपयोगी होता है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए पौष्टिक, पौष्टिक यानी कि जिसमें पौष्टिकता हो, सारे पौष्टिक गुण हो, जिससे हमारा शरीर स्वस्थ रह सके। और संतुलित भोजन भी बहुत ज़रूरी है, यानी कि हमें पौष्टिक और संतुलित भोजन करना चाहिए जिससे हम रोगों से दूर रह सकें। भोजन में अनाज, दालें, सब्जी, गुड़, शक्कर, घी, तेल, दूध, दही, अंडा, मांस, मछली का उपयोग करना चाहिए। हमें हरी सब्जियां अधिक मात्रा में खानी चाहिए। अधिक मात्रा यानी कि उनमें मात्रा अधिक हो, यानी कि ज़्यादा क्वांटिटी में लेनी चाहिए, क्योंकि इनमें पौष्टिक तत्व अधिक होते हैं। फल खाना और फलों का रस यानी कि जूस पीना बहुत उपयोगी होता है। खाने की वस्तुओं को साफ करना बहुत ज़रूरी है। सब्जियों और फलों का प्रयोग करने से पहले उन्हें अच्छे से धो लेना चाहिए, क्योंकि जो धूल मिट्टी है जिसके अंदर छोटे-छोटे कण होते हैं जो हमारे शरीर के ज़रिए अंदर जा सकते हैं, उन्हें धोकर हटा लेना चाहिए। प्रातःकाल का भ्रमण भी बहुत उपयोगी होता है। भ्रमण अर्थात सैर। सुबह सुबह ताज़ी हवा में घूमने से शरीर को बेहद लाभ होता है। महात्मा गांधी कहते थे, खुली हवा में घूमना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होता है। सैर करना भी एक तरह का व्यायाम है। रात्रि के समय छः सात घंटे की नींद लेने से हमारे शरीर को पर्याप्त विश्राम मिल जाता है। अर्थात अगर हम छः सात घंटे की नींद लेते हैं तो हमारा शरीर अच्छे से क्या हो जाता है, आराम ले लेता है। इससे हमारी थकान मिटती है तथा अगले दिन हम काम करने के लिए पूरी तरह तैयार हो जाते हैं। शरीर को स्वस्थ और हिष्ट-पुष्ट बनाने के लिए नियमित व्यायाम करना चाहिए। खुली हवा में व्यायाम करने से मांसपेशियां मजबूत होती हैं। प्रातःकाल व्यायाम करने से सारे दिन शरीर में स्फूर्ति बनी रहती है। स्फूर्ति यानी कि चुस्ती।
अर्थात अगर हम सुबह सुबह व्यायाम करेंगे तो पूरे दिन चुस्त दुरुस्त रहेंगे हम, सारे कामों में हमारा मन लगेगा। योगाभ्यास भी स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक है। अर्थात घूमना और व्यायाम करना और योग करना ये हमारे शरीर के लिए बहुत लाभदायक है। स्वस्थ रहने के लिए स्वच्छ हवा में सांस लेना आवश्यक है। घरों में रोशनदान और खिड़कियां इस प्रकार होनी चाहिए जिससे बाहर की शुद्ध हवा अंदर आ सके और अंदर की दूषित हवा बाहर जा सके। दूषित यानी कि गंदी हवा। हमें अपने स्वास्थ्य के प्रति सदा सचेत रहना चाहिए। सचेत यानी कि जागरूक, सावधान रहना चाहिए। हमें सदा स्मरण रखना चाहिए कि अच्छा स्वास्थ्य ही सबसे बड़ा खजाना है। इसी से हमारा जीवन सुखी बनता है। बच्चों, अगर हमारा स्वास्थ्य अच्छा नहीं है तो बड़ा सा बड़ा धन भी हमारे किसी काम का नहीं है। हमारा किसी काम में कोई मन नहीं लगेगा। कौन से त्योहार आ रहे हैं उससे हमें कोई मतलब नहीं, कहाँ पार्टी हो रही है उससे हमें कोई मतलब नहीं। लेकिन अगर हम स्वस्थ हैं तो हम हर काम में विशेष योगदान दे सकते हैं और अपने जीवन का भरपूर आनंद उठा सकते हैं। तो बच्चों, आप भी इस बात को समझें, स्वस्थ रहना हमारे लिए ज़रूरी है, जिसके लिए हमें अपनी दिनचर्या में व्यायाम, योगा और सैर के लिए जगह बनानी होगी। आप इस समय विद्यार्थी जीवन में हैं, आपके लिए तो ये बेहद ज़रूरी है स्वस्थ रहना। बीमार रहेंगे तो आपकी शिक्षा पर असर पड़ सकता है। इसीलिए स्वच्छता अपनाएं और व्यायाम को अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाएं। अब इस पाठ का अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।